दोस्तों अगर आप भारत के मैप को देखेंगे तो आपको भारत के वेस्ट पार्ट में दो ऐसे राज्य मिलेंगे जो इस समय भारत के सबसे समरिद राज्यों में से एक हैं वो तोनों राज्य हैं महराष्ट्र और गुजराद लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि एक समय दोनों राज अलग-अलग ना होकर एक हुआ करते थे जिसे बॉम्बे के नाम से जाना जाता था लेकिन ऐसा क्या हुआ कि ये दोनों राज आजादी के 13 साल वाद एक दूसरे से अलग हो गए एक मई 1960 वो तारीक थी जब ये दोनों राज बॉम्बे से निकल कर अस्तित्वों में आये थे और इसलिए एक मई को ये दोनों अपना-पना स्थापना दिवस मनाते हैं लेकिन या सबसे जरूरी बात ये है कि आखिर जब ये दोनों ही राज एक थे तो ऐसा क्या हुआ कि इन दोनों को एक दूसरे से अलग होना पड़ा और अलग होकर दोनों को क्या पायदा हुआ आज के इस वीडियो मैं आपको यही बताने वाले हैं दोस्तों असल में कानी शुरू होती है 1956 से जब भाशा यारी लेंग्विज के आधार पर पहली बार देश में किसी राज जी को बनाए गया था इसका मतलब ये हुआ कि एक तरह की लेंग्विज बोलने वाले लोगों के लिए एक स्पेसिफिक राज दिये दिया गया साल 1956 में राज पुनर गठन अधिरियम के तहट भारत के साउत में मौझूद दो राज्यों को ऐसे बनाए गया कि जो लोग कंणल बोलते थे वो करनाटेका के हो गए और तेलगू बोलने वाले लोगों के लिए राज आंध प्रदेश का गठन किया गया था ये बात अलग है कि बाद में फिर से आंध प्रदेश से तूट कर तेलांगना निकल गया लेकिन शुरुवाती गठन सिर्फ और सिर्फ भाशा के हिसाब से ही गए था अब इन दोनों राज्यों का गठन भाशा के हिसाब से हो गया तो पूरे देश में ही भाशा के हिसाब से राज्यों को अलग करने और उन्हें फिर से बनाने की जोरदार मांग उठने लगी थी इनी मांगों में एक राज्य महराष्ट भी था जो अपनी महराथी भाषा के लिए अलग महराष्ट राज्य बनाने की मांग कर रहा था जो कि पहले बॉंबे प्रेसिरेंसी का हिस्सा था लेकिन यह महराष्ट के अलग होने की मांग आजादी से पहले शुरू हो गई थी संयुक्त महराष्ट मौर्चा हर जगे से अलग राज्य के लिए बात कर रहा था जिसके बाद आजादी मिली और जब 1953 में राज्यों के गठन का एक्ट बना तो उसमें इन लोगों से ये का गया कि आप लोग महराष्ट की मांग को लेकर अपनी एक रिपोर्ट मनाईए और उसे पेश कीजिए बाद में 1955 में एक रिपोर्ट पेश की गई जिसमें महराष्ट के साथ ही साथ विधर्ब और हैदराबाद के उने लाकों को भी इसी अलाके में जोडने की बात की गई जहां मराठी बोली जाती थी इस पूरी रिपोर्ट में महराष्ट की मांग को तो सही ठहराए गया है लेकिन उनका कहना ये था कि महराष्ट और गुजराद दोनों अलग नहीं होंगे एक साथ रहेंगे जन्हें महाराष्ट के नाम से जाना जाएगा लेकिन इस रिपोर्ट की ये बात सहियूग तो महराष्ट मोरचा को पसंद नहीं आई और वो कहने लगे कि ऐसा नहीं हो सकता है अब अगर शुरुआत की बात करें तो आजादी से पहले भारती राश्ट्रिय कॉंग्रेस ने भारत की भाषाई आधार पर राज्यों को बनाने का बादा किया था आना कि आजादी के बाद नहरु और सर्दार वल्ला भाई पटेल ने भाषाई आधार पर राज्यों का गठन का गरोध किया उन्हें डर था कि भाषाई राज्य भारत की एक्ता और अखड़निता के लिए खत्रा हो सकता है सबसे चौकाने वाली बात रिये थी कि उन दुनों राष्ट्य स्वैम सेवक संग यानि रसेस और इसके हैड माधव सदाशिव गोलवलकर ने भी नहरु और पटेल के भाषाई आधार पर राज्य नहीं बनाने के फैसले का सपोर्ट किया जो कि आम तोर से कॉंग्रेस की नीतियों के खराफ रा करते थे लेकिन नहरु को कम से कम दक्षणी राज्यों के बारे में अपनी रण नीती पर फिर से सोचने के लिए मजबूर होना पड़ा जब ततकालीन मद्रास प्रेसिडेंसी में तेलगू भाषा के लिए अलग से राज्य की मांग के लिए अंदुलन शुरू हो गया उदर शुरुवात में अगर बात गुजरात के लोगों की करें तुल लोगों ने बॉम्बे यानि के आज की मुंबई को गुजरात में शामिल करने की अपनी एक अलग मांग को शुरू कर दिया 1947 के बाद बॉम्बे प्रेसिडेंसी में महराष्ट, गुजरात और उत्तरी करनाटक शामिल थे लेकिन जब महराष्ट अपने लिए अलग राज्य की मांग के लिए खड़ा हुआ तो उस समय गुजरात के बड़े-बड़े कारोबारियों ने भी गुजरात को बॉम्बे प्रेसिडेंसी से अलग करने की कवाय शुरू कर दी लेकिन वो कारोबारी चाहते थे कि बॉम्बे या तो गुजरात का इससा रहे या फिर अलग केंदर शासित प्रदेश बने ऐसे में इन कारोबारियों को बॉम्बे के उस समय के सी एम मुरारजी देसाई का समर्थन भी मिला फिर क्या था एक तरफ संयुक तुराष्ट मुर्चा दूसरी तरफ गुजरात के खारोबारी दोनों अपने अपने हिस्से के लिए मांग करने लगे इस मांग की अत्त तब हो गई जब माराष्ट संयुक तांदूलन के लोगों ने विरूत थेज कर दिया और उस समय के राज्जी के सी एम मुरारजी देसाई ने इस आंदूलन को खत्म करने के लिए खोलिया चलवाने का देश दे दिया जिसमें 106 अंदूलन कारियों की मौत हो गई जिसके बाद साल 1955 में आई उसी रिपोर्ट के फैसले पर महराष्ट गुजरात को एक साथ बाइलिंगल स्टेट बना दिया गया जिसकी राजधानी बना बॉंबे लेकिन इसके बन जाने के बाद भी महराष्ट में मराठियों को एक साथ राज़ में रहने के लिए मांग चलती रही लेकिन उसी साल यानि 1956 में शुरुआत होती है महा गुजरात आंदूलन की जिसमें गुजरात और महराष्ट्र से अलग राज्य बनाने के लिए आंदूलन होने लगा और आपको यह जानका रहरानी होगी कि आंदूलन आजाद भारत का सबसे बड़ा आंदूलन था जिसकी शुरुआत इंदूलाल यागनिक ने की और उनीक यागवाई में आंदूलन चल रहा था लेकिन आंदूलन को अभी वो आग नहीं मिली थी और ये आग मिली तब जब अगस्त 1956 में गुजरात के चात्रों का एक ग्रूप गुजरात की मांग को लेकर सीम मुरार्जी देशाई से मिलने के लिए पहुचा था लेकिन जैसा मुरार्जी देशाई ने संयुक्त महराष्ट आंदूलन के साथ किया था वैसा आई यहाँ पर भी किया और चात्रों को भगाने के लिए उन्होंने पुलिस को हिंसात्मक कारिवाई करने के आदेश दे दिये अब जब मुख्यमंत्री ने आदेश दे दिये तो पुलिस को काम तो करना ही था अब पुलिस ने चात्रों पर हिंसा की जिसमें साथ से आठ चात्रों की जान चली गई जिसके बाद तो आंदोलन में बैठे हुए लोगों के बीतर आग लग गई और याक तब रुकी जब 1 मई 1960 को देश में बॉमबे प्रेसिडेंसी के जगा भाषा के आदार पर दो राज्यों का गठन हुआ जिने आप महराष्ट और गुजरात के नाम से जानते हैं लेकिन इस मटवारे के बाद भी संयुक्त महराष्ट की मांग को तरजी देते हुए पॉमबे यानि आज की मुंबई को महराष्ट को दे दिया गया और तब से लेकर आज तक महराष्ट की राजधानी है और देश का फिनैंशल कैपिटल भी जिसके बाद एमधाबाद गुजरात की राजधानी बना और ये दोनों शहर पोर्ट सिटी हैं इसलिए दोनों राज़ियों के बाहर से होने वाले कारोबार में कोई दिक्कत नहीं आई जिसके बाद से आज तक ये दोनों राज़ एक दूसरे से हेल्दी कामपनिशन में रहते हैं आज ये दोनों प्रदेश ही भारत के दो सबसे अमीर राज़ियों में शुमार हैं लेकिन अगर बात पिछले 10-12 सालों की करें तो मैनुफेक्चरिंग के मामले में गुजरात ने महाराष्ट को पीछे चोड़ते हुए देश का सबसे बड़ा मैनुफेक्चरिंग अब बनने का तमगा अपने नाम कर लिया है तो दोस्तों ये थी कहानी महाराष्ट और गुजरात के एक दूसरे से अलग होकर भाशा के आधार पर राज़्य बनने की आप भाशा के इसाब से राज़्य बनाने के बारे में क्या सूचते हैं आप अपनी राय हमें कॉमेंट बॉक्स में बता सकते हैं अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करने के साथ साथ अपने तोस्तों और शिज़ारों के साथ शेयर जरूर कर दें अगर आप ये वीडियो यूटूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके पेल आगए न बा दें अगर फेस्बुक पर आप की वीडियो देख रहे हैं तो फेस्बुक पेच को जल्दी से लाइक करें फिलाल के लिए इतना ही अभी के लिए दीजिया में अजाजत आप से मलाखात होगी अगली वीडियो में शुक्रिया